रेवाड़ी के गांव रामपुर में एक तीन मंजिला मकान में भीषण आग लग गई। इसके तीनों फ्लोर पर लकड़ी का सामान भरा हुआ था, जिसकी वजह से आग ने विकराल रूप ले लिया। आग की लपटें दूसरे मकानों की ओर भी बढ़ती दिखी तो आसपास के लोग अपने घर से बाहर निकल आए। सूचना के बाद दमकल की करीब तीन गाड़ियों ने मौके पर पहुंचा और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। जानकारी के अनुसार रेवाड़ी के हंसनगर निवासी पप्पू ने रामपुरा में तीन मंजिला मकान लिया हुआ है। इस मकान को उसने एक तरह से गोदाम का रूप दिया हुआ है, जिसके तीनों फ्लोर पर सेटरिंग का सामान और तंबाकू के अलावा ड्राम में कुछ अन्य सामान भरा हुआ था। रात करीब साढ़े दस बजे मकान में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते तीनों फ्लोर आग की चप, आग की चपेट में आ गए और तेज लपटें उठने लगी। मकान से आग की लपटें उठता देख आसपास के लोगों ने तुरंत इसकी सूचना गांव के सरपंच नरेश यादव और पुलिस को दी। सरपंच ने फौरन दमकल विभाग को सूचित किया। इसके बाद दमकल की तीन गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग बुझाने के काम में जुट गई। कड़ी मशक्कत के बाद कर्मचारियों ने आग पर काबू पाया। गनीमत ये रही कि इसमें किसी तरह की कोई जनहानि नहीं हुई। आग आग लगने के कारणों का अभी खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन मकान में रखा सारा सामान जल गया है। हालांकि अभी आग लगने के कारणों के बारे में पुलिस जांच कर रही है।